नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में स्कंदगुप्त अर्थात क्रमादित्य का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने स्कंदगुप्त की विजय तथा उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में जानकारी प्राप्त की थी और आगे भी हम आपको स्कंदगुप्त के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे। तो आप फटाफट हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके और वो एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। और हमारे जो भी वीडियो होते हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होते हैं, अतः आप चैनल को देखिएगा, ठीक है। तो पढ़ते हैं स्कंदगुप्त का इतिहास। कुमारगुप्त प्रथम की मृत्यु के बाद गुप्त शासन की बागडोर उसके सुयोग्य पुत्र स्कंदगुप्त के हाथों में आई। तो कुमारगुप्त प्रथम के बारे में हमने आपको पहले पढ़ाया है, वहाँ पे आप कुमारगुप्त प्रथम के वीडियोस देख सकते हैं। जूनागढ अभिलेख में उसके शासन की प्रथम तिथि गुप्त संवत 136 अर्थात 455 ईस्वी उत्कीर्ण मिलती है। गढवा अभिलेख तथा चांदी के सिक्कों में उसकी अंतिम तिथि गुप्त संवत 148 से गुप्त संवत 148 अर्थात चार सौ सड़सठ ईस्वी मिलती है। इन सभी साक्ष्यों के आधार पर हम कह सकते हैं कि स्कंदगुप्त ने 455 ईस्वी से चार सौ सड़सठ ईस्वी अर्थात कुल 12 वर्षों तक शासन किया था, ठीक है। अब देखिएगा अभिलेख। स्कंदगुप्त के अनेक अभिलेख हमें प्राप्त होते हैं जिनसे उसके शासनकाल की महत्वपूर्ण घटनाओं की सूचना मिलती है। इन अभिलेखों की सूचना निम्नलिखित है। जूनागढ़ अभिलेख, यह स्कंदगुप्त का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अभिलेख है जो सुराष्ट्र और सुराष्ट्र का गुजरात में, ठीक है, के जूनागढ़ से प्राप्त हुआ है। इसमें उसके शासनकाल की प्रथम तिथि गुप्त संवत 136 अर्थात 455 ईस्वी संवत मिलती है। इससे पता चलता है कि स्कंदगुप्त ने हूणों को परास्त कर सुराष्ट्र प्रांत में पर्णदत्त को अपना राज्यपाल अर्थात गोप्ता नियुक्त किया था। इस लेख में उसके सुव्यवस्थित शासन एवं गिरनार के पुरपति चक्रपालित द्वारा सुदर्शन झील के बांध के पुनर्निर्माण का विवरण सुरक्षित है। इस लेख से यह भी पता चलता है कि उस समय गुप्त संवत में काल गणना की जाती थी। बिहार स्तंभ लेख, बिहार के पटना के पास स्थित बिहार नामक स्थान से यह बिना तिथि का लेख मिलता है। इसमें स्कंदगुप्त के समय तक गुप्त राजाओं के नाम तथा कुछ पदाधिकारियों के नाम प्राप्त होते हैं। इंदौर ताम्रपत्र लेख, इसमें गुप्त संवत एक सौ छियालीस अर्थात चार सौ पैंसठ ईस्वी की तिथि अंकित है। इस लेख में सूर्य की पूजा तथा सूर्य के मंदिर में दीपक जलाए जाने के लिए धन दान दिए जाने का विवरण मिलता है। इंदौर बुलंदशहर जिले में स्थित एक स्थान है। भीतरी स्तंभ लेख उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में सैदपुर तहसील में भीतरी नामक स्थान से ये लेख मिलता है। इसमें पुष्यमित्रों और हूणों के साथ स्कंदगुप्त के युद्ध का वर्णन मिलता है। स्कंदगुप्त के जीवन के अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं के अध्ययन के लिए यह अभिलेख काफी महत्वपूर्ण है। अगला आता है कहौम स्तंभ लेख। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित कहौम नामक स्थान से ये लेख प्राप्त हुआ है। इसमें गुप्त संवत 141 अर्थात 460 ईस्वी की तिथि अंकित है। इस अभिलेख से पता चलता है कि मद्र नामक एक व्यक्ति ने पांच जैन तीर्थंकरों की प्रतिमाओं का निर्माण करवाया था। सुपिया का लेख मध्य प्रदेश में रीवा जिले में स्थित सुपिया नामक स्थान से ये लेख प्राप्त होता है, जिसमें गुप्त संवत 141 अथवा 460 ईस्वी की तिथि अंकित है। इसलिए अभिलेख से पता चलता है कि गुप्तों का वंशावली घटोत्कच के समय से है। गुप्तों की जो वंशावली है वह घटोत्कच नामक जो राजा था, जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, के समय से है। गुप्त वंश को घटोत्कच वंश कहा गया है। ठीक है। गढवा अभिलेख इलाहाबाद जिले उत्तर प्रदेश में गढ़वा नामक स्थान है। यहाँ से स्कंदगुप्त के शासनकाल का अंतिम अभिलेख मिला है, जिसमें गुप्त संवत 148 अर्थात चार सौ सड़सठ ईस्वी की तिथि अंकित है। अब देखिएगा, ये तो थे स्कंदगुप्त को के बारे में जानकारी प्राप्त करने के स्रोत अभिलेख, और अब हम पढ़ेंगे सिक्के। तो स्कंदगुप्त के कुछ सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। ये सिक्के रजत एवं स्वर्ण दोनों प्रकार के मिले हैं। स्वर्ण सिक्कों के मुख भाग पर धनुष बाण लिए हुए राजा की आकृति तथा पृष्ठ भाग पर पद्मासन में विराजमान लक्ष्मी के साथ साथ श्री स्कंद गुप्ता है उत्कीर्ण है। कुछ सिक्कों के ऊपर गरुड़ ध्वज तथा उसकी उपाधि विक्रमादित्य सॉरी क्रमादित्य अंकित है। ठीक है। रजत सिक्कों के मुख भाग वक्ष तक राजा का चित्र तथा पृष्ठ भाग पर गरुड़, नंदी अथवा वेदी बनी हुई है। इनके ऊपर स्कंदगुप्त की उपाधियां परम भागवत तथा क्रमादित्य उत्कीर्ण मिलती हैं। तो परम भागवत और क्रमादित्य नामक जो उपाधियां वो किसकी हैं? स्कंदगुप्त की हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने स्कंदगुप्त के बारे में तथा उसकी जानकारी प्राप्त प्रदान करने वाले स्रोत, अभिलेख और सिक्कों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में भी हम आपको ऐसे इसी प्रकार से और भी चीज़ों के बारे में बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।